Om shanti. आज 21 oct. 2021 हम सुनेंगे प्रातः साकार Hindi murli, आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हारी जैसा सौभाग्यशाली कोई नहीं, क्योंकि जिस बाप को सारी दुनिया पुकार रही है वो तुम्हें पढ़ा रहे हैं, तुम उनसे बात करते हो। तो हमारी जैसा सौभाग्यशाली कोई नहीं। इस खुशी में हम रहे और बाप को धन्यवाद करें और खुद को भी धन्यवाद करें। प्रश्न है, जिन बच्चों को विचार सागर मंथन करना आता है उनकी निशानी क्या होगी? उत्तर, उनकी बुद्धि में सारा दिन यही तात लगी रहती कि कैसे सबको रास्ता बताए, कैसे किसका कल्याण करे। वो सर्विस के नए नए प्लान बनाते रहते हैं। उनकी बुद्धि में सारा ज्ञान टपकता रहता है। वे अपना टाइम वेस्ट नहीं करते। ये सारी क्वालिटी अगर हमारा अंदर है तो हम कहेंगे बाबा जैसे हमको चुना है, हम करके दिखाया। अगर नहीं है, इसको हमें एडिशन करना है, इसको हमें चेक करके चेंज करना है। Om shanti. बच्चों के आगे निराकार परमपिता परमात्मा बोल रहे हैं, यो बच्चे ही जानते हैं और ना जाने कोई। भगवान को ऊंच कहा जाता है, ऊंचा उनका टाव है, रहने का स्थान है, मशहूर है। बच्चे जानते हैं हम मूल वतन में रहने वाले हैं, जहाँ बाबा भी रहते थे, बाबा भी रहते हैं, हम भी रहते थे। मनुष्य को इन सब बातों को कोई पता नहीं है। गॉड फादर बोलते हैं, ऐसे ही बोलते रहते हैं, वास्तव में किस कारण वो गॉड फादर हैं जानते नहीं। तुम बच्चे बिगर ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसको पता हो कि निराकार भगवान बोलते हैं। बोलते हैं हम बच्चों को तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाने के लिए उपदेश दे रहा है, ज्ञान दे रहा है। निराकार होने के कारण कोई की बुद्धि में नहीं आता कि भगवान बच्चों कैसे हो सकता। निराकार है, का वो समझते हैं, निराकार का परिभाषा वो दूसरा समझते हैं। वास्तव में निराकार का जो परिभाषा है, जो व्याख्या है, वो नहीं जानते। इसीलिए वो आश्चर्यित हो जाता है, निराकार बोले कैसे बोलते हैं। तो पता ना होने के कारण गीता में कृष्ण का नाम दे दिया, बाप के परिवर्ते बच्चों का नाम दे दिया, और बच्चों के आगे बाबा बोल रहा है, ये है सच्ची बात। सम्मुख होने बिगर तो सुन नहीं सकते। तो ये भी तो सच्ची बात बाबा सुनाते हैं। सम्मुख तो बैठना होगा, सम्मुख अपने को रखना होगा, सम्मुख का अनुभव करना होगा। मैं बाप का सम्मुख बैठा हूँ, मैं गॉडली स्टूडेंट हूँ। ये छोटी छोटी बात को अपने जीवन में तो बहुत सुंदर रीति से तो धारण करना है। दूर से भल सुनते हैं परंतु निश्चय तो नहीं होता, कौन बोल रहा है, कैसे बोल रहा है। जो इसीलिए तो साक्षात बैठना होता है, तो आमना सामना बैठना होता है और अपने मन को बहुत एकाग्रचित होकर के बैठना होता है। सुनते तो है भगवान उवाच, यथार्थ रीति तुम जानते हो कौन बोल रहा है, किसके उद्देश्य में बोल रहा है, कैसे बोल रहा है। भगवान तो शिव बाबा ही हैं। प्रैक्टिकल में जानते हो बाबा हमको ज्ञान सुना रहा है। हम सब अज्ञान हो चुके हैं, तुम्हारी बुद्धि झट ऊपर में चली जाती है। शिव बाबा ऊंचते ऊंच रहने वाला परम धाम में घर, जिसको परमानेंट घर कहते हैं, जैसे कोई बड़े आदमी क्वीन आदि आती हैं तो जानते हैं वो फलाने जगह के रहने वाली है, इस समय यहाँ आई हुई है। अगर इंग्लैंड में रहने वाले क्वीन अगर इंडिया में आए तो हम क्या समझेंगे, तो इंग्लैंड वाली क्वीन इंडिया में आई है। तुम बच्चे भी जानते हो बाबा आया हुआ है परम धाम से इस ब्रह्मा तन में हम आत्माओं को पढ़ाने के लिए, हमको ले जाने के लिए पढ़ाई कर हमें तो अच्छा बना करके, पवित्र बना करके हमको साथ ले जाएंगे। तो हम भी बाबा का साथ वापस जाएंगे। तो हमारा मेंटल लेवल भी इतना ऊपर में हमें सेट करना चाहिए, इस फ्रिक्वेंसी में हमें लाना चाहिए। हम परम धाम के रहने वाले हैं। तो तुमको अब बाप और घर याद पड़ता है ना, ये भी एक एक्सरसाइज हो जाता है, घर को और बाप को तो याद करना, परम धाम में जाना, अपने मन बुद्धि को परम धाम में ले जाना, तो वही बाप सृष्टि का रचयिता है और ना कोई। बाबा ने आकर तुम बच्चों को मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन का राज समझाया। इतना दिन तो हम गहराई अंधकार में थे, जिनकी बुद्धि में है वही समझेंगे, जिनका पाठ है वही पढ़ेंगे। बराबर हम पुरुषार्थ कर रहे हैं भविष्य एक और जन्मों के लिए, एक दो जन्म नहीं, बाप से वर्षा लेने के लिए, एक और जन्मों का प्रारब्ध पक्का करने के लिए पुरुषार्थ तो करना ही है। पुरुषार्थ को कभी भी छोड़ना नहीं है। आज कोई हमें हल्का लगता है, कल कोई मेहनत भी लगेगा, लेकिन पुरुषार्थ को हमें छोड़ना नहीं है। स्कूल के बच्चे जानते हैं जब तक इम्तिहान हो तब तक हमको पढ़ना ही रहना, एम ऑब्जेक्ट रहती है ना, लक्ष्मी नारायण जैसा बनना। तो अपने अंदर में झांके और दिव्य गुण को अप्लाई करे जीवन में। जब तक ये दिव्य गुण नहीं आता है तब तक ये पढ़ाई हमें करता, करते रहना, चेक करते रहना और एडिशन करते रहना। हम बड़े ते बड़े इम्तिहान पास करेंगे, एक कॉलेज छोड़ दूसरे तीसरे में जाएंगे, मतलब तो पढ़ते रहना है। लौकिक पढ़ाई में भी ये एम्बिशन रहता है, टारगेट रखता है, गोल रखता है। तो हमारा ये तो कोई दूसरा कॉलेज में नहीं जाना, एक ही कॉलेज में पढ़ करके हमें मान उत्तीर्ण करना, ऊपर स्टेज में आ जाना, एक एक स्टेज को हमें बढ़ाना। बड़े आदमी का बच्चा होगा तो ज़रूर बड़ा इम्तिहान पास करने का ख्याल होगा। तो बाबा कहते हैं बड़ा आदमी मतलब जिसका पास धन हो, दौलत हो, ऐसा बड़ा आदमी नहीं। बाबा कहते हैं तुम जानते हो हम बहुत बड़े बाप के बच्चे हैं, दुनिया में किसको पता नहीं है, हम Shiv Baba के संतान हैं, ये बड़े बाप है। इस उस बाप का हम सभी संतान है। अपने को ये मान्यता दीजिए, अपने को ये तो अपने को बहुत धन्यवाद कीजिए, हम जैसा सौभाग्यशाली दुनिया में कोई नहीं है, हम बड़ा आदमी, बड़ा आदमी का संतान है। तुम बहुत ऊंचे ते ऊंचे बाप के बच्चे हो ना, बहुत बड़ी पढ़ाई तुम पढ़ते हो, जानते हो यह पढ़ाई ऊंच ते ऊंच पढ़ाई है, पढ़ाने वाला बाप है, तो कितना उमंग और खुशी में रहना चाहिए। तो यो किसको भी समझा सकते हो ये पढ़ाई का सार, ये पढ़ाई कैसे करे, हमारा पढ़ाई से जैसे हमारा प्रारब्ध मिल रहा है, ये बात सबको भी समझा सकते हो। हम बहुत बड़े ते बड़े बाप के बच्चे हैं। तो ये बात अपने दोस्त को, अपने परिवार वालों को, तो अपने अड़ोस पड़ोस वालों को समझाओ। तो बहुत बड़े सदगुरु की मत पर हम चलते हैं। टीचर की, गुरु की मत पर चलना होता है ना, ये संसार का भी नियम है, उनको फॉलोअर कह देते हैं। तो यहाँ बाप की मत पर भी चलना, टीचर की मत पर भी चलना, तो गुरु का मत पर भी चलना, ये तीनों इंजन एक साथ जुड़ा हुआ है, तो वो है बाप दादा। बाबा समझाते हैं हमें आगे बढ़ाने के लिए, हमें तम प्रधान से शत प्रधान बनाने के लिए, स्वर्ग में ऊंच पद प्राप्त कराने के लिए, ये तो ये तीनों रोल Shiv Baba बजा रहा है। और साथ में कौन है? दादा है। दादा ब्रह्मा बाबा हैं। तो ये भाग्यशाली अपने को बार बार क्यों हम भाग्यशाली समझे, तो ये सारी पॉइंट बाबा समझाता है। तुम जानते हो वो हमारा बाप टीचर सदगुरु है, उनकी मत पर हमें जरूर चलना चाहिए। ये तो एक ही है, ऊंच ते ऊंच शिव बाबा। वो बोलते हैं, ये बोलते हैं, ये बोल को हमें अभी जीवन में धारण करना है, एक एक बात को हमें जीवन में चुनना है। बाबा बच्चों से पूछते हैं, बच्चे शिव बाबा बोलते हैं, अच्छा शंकर बोलते हैं, ब्रह्मा बोलते हैं, एक एक बात बाबा कितना मजाक से बाबा बच्चों से पूछते हैं। विष्णु बोलते हैं, तो ये भरी सभा में बाबा ने पूछा है, किसी ने कहा शिव और ब्रह्मा बोलते हैं, विष्णु व शंकर नहीं बोलते। तो बाबा को थोड़ा थोड़ा सही लगा, थोड़ा बाबा को आश्चर्य लगा। तो बाबा ने दोनों बातों को उत्तर देते हैं, विष्णु के दो रूप लक्ष्मी नारायण कहते हो तो फिर क्या बोलते नहीं हैं? विष्णु बोल नहीं सकते हैं क्या? बाबा का उल्टा प्रश्न बच्चों को। तो विष्णु गूंगे हैं क्या? है? ज्ञान नहीं बोलते। तो कोई बच्चों ने उत्तर दिया, बाबा विष्णु का पास कोई ज्ञान नहीं रहेगा, ज्ञान नहीं बोलते। तो हम ज्ञान की बात है, ही नहीं करते, बोलने की बात पूछ रहा हूँ। देखो बाबा बच्चों से कितना अपने बच्चा बना करके कितना साधारण बात बच्चों से कर रहा है। दुनिया वालों तो इसका कोई अनुभव ही नहीं है। विष्णु लक्ष्मी नारायण बोलते हैं, शंकर नहीं बोलते हैं, वो ठीक है। बाबा ने कहा एक बात को बाबा ने मान लिया, तो बाकी तीनों क्यों नहीं बोलेंगे? विष्णु भी बोलेंगे तो लक्ष्मी बन बनेंगे, नारायण भी बोलेंगे। तो विष्णु के दो रूप लक्ष्मी नारायण है तो जरूर बोलेंगे ना। मनुष्य शिव बाबा के लिए समझते होंगे तो वो निराकार कैसे बोलेंगे? तो यह तो, तो सारा दुनिया का तो यही प्रॉब्लम है। शास्त्र में जो सुना है वो बात को सच सच कहते आया। तुम बच्चे जानते हो शिव बाबा भी इसमें आकर बोलते हैं। ये बात को हमें अंडरलाइन करना, शिव बाबा बोलते हैं। इस समय हमारा भाग्यशाली, हम भाग्यशाली हैं, हम शिव बाबा से सुन रहे हैं। ब्रह्मा को भी बोलना होता है, ये दोनों बाबा को बोलना पड़ता है, क्योंकि हम एडॉप्टेड हुए ना ब्रह्मा द्वारा, ब्रह्मा मुख वंशावली, हम ब्राह्मण हुए, शूद्र से ब्राह्मण हुए, तो हम बाबा का दत्तक बच्चा बने, धर्म बच्चा बने, तो गोद का बच्चा बने। सन्यासी लोग भी अपना नाम सन्यास के बाद बदली करते हैं। तुम भी सन्यास किया ना, तुम भी शूद्रों से ब्राह्मण बने हो, विकारों को सन्यास किया, तो तुम्हारा नाम बदलना चाहिए ना। पहले बाबा ने बहुत बच्चों को नाम रखे थे, परंतु देखा कि नाम रखे हुए मर पड़ते हैं, आश्चर्यवत भागवंती हो जाता है। तो आश्चर्यवत सुनंती कथंती भागवंती हो जाती है, इसलिए कितने नाम रख कितने का रखे, तो इसीलिए बाबा ने यह नाम रखना बंद कर दिया। आजकल तो माया भी बहुत तेज है, तो बुद्धि कहती है जब लक्ष्मी नारायण का राज्य था तो उसको विष्णुपुरी कहा जाता है। हमारा विवेक बोलता है, बुद्धि बोलता है। तो बाबा समझाते हैं, तो यो एम ऑब्जेक्ट बुद्धि में है हमारा, ऑलरेडी है, तो बुद्धि में है। तो विष्णु के दो रूप लक्ष्मी नारायण राज्य करते हैं, तो बोलते क्यों नहीं होंगे? अभी बाबा को बात को हम रियलाइज करते हैं, तो बाबा को बात को हम अंडरस्टैंड करते हैं, तो बाबा यहाँ की बात नहीं करते। बाबा कहते हैं तो विष्णु जब सत्यनारायण बनेंगे, सतयुग में जाएंगे, तब जरूर बोलेंगे। मनुष्य तो कहेंगे निराकार कैसे बोलेंगे? एक ही बात पर ये माथा थपथपाते हैं। आजकल तो माया भी बहुत तेज है। बुद्धि कहती है जब लक्ष्मी नारायण का राज्य था उनको विष्णुपुरी कहा जाता। तो इसीलिए बाबा कहते हैं बार बार बच्चों को पूछते हैं, बस बाबा तुम्ही से खाओ, तुम्ही से सुनो, कोई को तो ऐसा निराला अनुभव हो जाता है। तो बुद्धि उस तरफ चली जाती है। श्री कृष्ण श्री कृष्ण बुद्धि में नहीं आता, तो बाप बच्चों को बैठ समझाते हैं, तुम्हारी जैसा सौभाग्यशाली कोई नहीं। ये बात को बार बार मन में दोहराओ और एक्सरसाइज करो। तुम जानते हो हम कितने ऊंच पाठधारी है। ये खेल है ना, ये भी एक खेल है। इसमें पहले तो तुम कुछ नहीं जानते थे, तो अभी बाबा ने प्रवेश किया है तो ड्रामा प्लान अनुसार तो ये ब्रह्मा बाप द्वारा हम सुन रहे हैं। बाबा कहते मीठे मीठे बच्चों तुम जानते हो बाबा निराकार है, वो हम आत्माओं का बाप है। ये बातें कोई भी शास्त्र आदि में लिखी हुई नहीं है। अभी तुम्हारी बुद्धि विशाल हुई है। बाबा कहते बुद्धि विशाल हुई है, बुद्धि का पात्र सोने जैसा बना हुआ है। स्टूडेंट पढ़ते हैं, बुद्धि में सारा हिस्ट्री जियोग्राफी आ जाती है, परंतु यो किसकी बुद्धि में नहीं है। बाबा कहाँ है, कहाँ रहता है, यथार्थ रीति तुम बच्चे ही समझते हो और प्रैक्टिकल में वो खुशी तुम्हारा है। बाबा परमधाम में है, बाबा ब्रह्मा तन में आते हैं, हमें पढ़ाते हैं, हमारा साथ वार्तालाप करते हैं। तो ये खुशी, ये बहुत परमानेंट खुशी है। ये दुनियादारी का खुशी नहीं, अभी अभी मिला, अभी अभी खुशी हुआ, अभी अभी खुशी गुम हो गया। बाबा परमधाम से आते हैं हमको पढ़ाने के लिए। सारा दिन आपस में ये रोरिहान होनी चाहिए। बाबा कहते student life is the best life. तो स्टूडेंट को और रखा ही क्या है। तो ये पढ़ाई के बारे में हम चिंतन चिंतन करें, विचार सागर मंथन करें, सिवाय इस ज्ञान के बाकी सब है सत्यनाशा करने वाली बात। दुनिया में देखो, सोचो, ये परनिंदा परचर्चा कितना तो ये असत्य बात हम करते आए हैं। शरीर निर्वाह अर्थ तो तुमको धंधा आदि भी करना है और साथ साथ ये रूहानी सर्विस भी हमें करना चाहिए, लोगों को उठाना चाहिए। तुम जानते हो बराबर ये भारत स्वर्ग था, इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था, देवी देवताओं का राज्य था। जो भी देवी देवताओं के चित्र है उनको यथार्थ ज्ञान बुद्धि में हमें आ गया है। वो कौन है, अभी वो किस रूप में है। नंबर वन लक्ष्मी नारायण का चित्र उठाओ, विचार करो, बराबर वो भारत में राज्य करते थे, एक ही धर्म था, एक ही भाषा था। रात पूरी हो दिन शुरू हुआ, अर्थात कलयुग पूरी हो सतयुग शुरू हुआ। अभी तो हम्म, दूसरे लोग तो दिन में है, रात में है। हमारे लिए तो बाबा क्या कहते हैं, तो तुम्हारे लिए तो अभी अमृत वेला है, तो दिन आ रहा है तुम्हारे लिए। संगम युग है, अमृत वेला है, कलयुग है रात, और तुम्हारी है सतयुग है सुबह, और तुम अभी अमृत वेले में हो। विचार सागर मंथन करना है कि इन्होंने यह राज्य कैसे पाया, लक्ष्मी नारायण ऐसा कौन सा पुरुषार्थ किया। जैसे कहा जाता है सागर में पत्थर डालो तो लहर उठेगी, कोई सागर में पत्थर फेंकते हैं तो चारों ओर एक कंपन उठता है, लहर उठता है। तो तुम भी पत्थर मारो ना, ये सारी संसार तो अभी बेकार का है। मनुष्य को समझाओ, ये भरी सभा में है, जाकर के कहा भी इकट्ठा करके लोगों को सामने ये बात रखो, तो ये आध्यात्मिक भाषण करना सीखो। ये ख्याल करो, भारत में देवी देवताओं का राज्य था ना, तो जिन्होंने ही फिर भक्ति मार्ग में मंदिर बनाई है, जिनको फिर लूटे गए हैं, काल की तो बात है, अभी भक्ति मार्ग है तो जरूर उसके आगे ज्ञान मार्ग होगा ना। तो बात ही तो दो है, अंधकार है आलू है, दिन है रात है, तो भक्ति है तो ज्ञान भी होना चाहिए। यह सब बातें अभी तुम्हारी बुद्धि में है। बाप भी आकर अपना जीवन कहानी बताते हैं, तुमको यह याद क्यों नहीं पड़ती है। बाप आकर के हमको ये सारी नॉलेज सुनाते हैं, समझ भी चाहिए ना, किसको भी यही बात सुनाओ तो यह चित्र है, एम ऑब्जेक्ट दिखाओ, सबको आंख खोल दो। यह लक्ष्मी नारायण तो सबसे बड़ा किंग क्वीन हो गई है, हो गई है भारत का महाराजा महारानी। भारत स्वर्ग था ना, काल की ही तो बात है। फिर उन्होंने यह राजगद्दी कैसे गवाई, तो अपने बच्चे भी भल यह सब सुनते हैं, परंतु कभी बुद्धि में टपकता नहीं। बाबा ये तो दुख का बात कह रहा है, तो बच्चे सुनते भी हैं लेकिन बुद्धि में टपकता नहीं है, तो बुद्धि में याद नहीं आता। अगर याद आता है तो औरों को भी समझा सकते हैं, तो है भी ही है तो बहुत सहज। तो तुम यहाँ आते हो लक्ष्मी नारायण जैसा बनने, समझाया गया है, पाँच हजार वर्षों की बात है, इसमें लॉन्ग लॉन्ग एगो कोई होता नहीं है। सबसे पुराने ते पुराना भारत की कहानी यह है। तो रियलिटी में सच्ची सच्ची रूहानी यह होनी चाहिए कहानी, इसको ही बाबा कहते हैं। सबसे बड़ी कहानी यह है। तो इन्हों का राज्य था, अभी वो राज्य है नहीं, जरा भी किसको पता नहीं है। तुम्हारी बुद्धि में नंबरवार टपकता है। बाप कहते हैं मुझे याद करो, तो वो भी पूरी रीति को याद नहीं करते हैं। बाप बिंदी हैं, हम भी बिंदी हैं, ये भी बुद्धि में टपकता नहीं है। कोई कोई की बुद्धि में तो अच्छा रीति टपकता रहता है, बाबा मना नहीं करते हैं। किसी को बैठ समझाते हैं तो चार पाँच घंटा भी लग जाता है। ऐसा भी बाबा का बच्चा कोई सत्संग में बैठ करके तो ये बहुतों को समझाते हैं, चार पाँच घंटा भी समझाते हैं, कोई थकावट नहीं आता। तो ये बहुत वंडरफुल बात है। जैसे सत्यनारायण की कथा बैठ करके सुनते हैं ना, दो तीन घंटा बैठ सुनते हैं, किसी का कोई आलसी नहीं आता, सुनते ही चाहते हैं, सुनना ही चाहते हैं। तो जिसकी दिल चश्मे होती है तो उसको सुनना ही चाहता है। इसमें भी ऐसे है, जिसको बहुत रुचि होगी तो उनको और कुछ सूझेगा ही नहीं, तो और बोलते जाओ, सुनाते जाओ, बस ये बातें तो समझने में ही मज़ा आता है, यह बात अच्छी लगती है। तो तुम बोलते जाओ, वो सुनते जाएंगे। तो नब्जो देखना पड़ता है, तो समझते हैं बस इस सर्विस में ही लग जाए तो दूसरा धंधादरी आदि सब छोड़ दे। परंतु ऐसे तो कोई को बैठना नहीं है। बाबा कहते हैं ऐसा नहीं, ऐसा नहीं तुमको काम काज छोड़ करके तुम ये सेवा में बैठ जाओ। तो तुम बच्चे यह सत्यनारायण की कहानी सुन रहे हो, अभी तुम्हारी बुद्धि में कितना अच्छी बात तो रमन करनी है, रमन करती हैं हम यह तो सामग्री डिलीवरी करने के लिए एवर रेडी हैं। कोई कोई तो कहते बाबा हम डेडिकेटेड है, हम एक पैरों पे खड़ा हुआ है, तो आप ऑर्डर करो तो हम भाग जाए। तो बरकत हमेशा रेडी होना चाहिए। यह चित्र भी तुम दिखा कर किसको भी समझा सकते हो, इन लक्ष्मी नारायण को यह राज्य कैसे मिला। छोटा सा टॉपिक लो, कितना वर्ष आगे यह विश्व का मालिक थे, उस समय सृष्टि में मनुष्य कितने थे विचार करो, अभी कितने हैं विचार करो। कुछ ना कुछ पत्थर डालना चाहिए तो विचार सागर मंथन चले। तो अपना स्कूल का होगा तो झट लहराएंगे, झट लहराएंगे तो भागेंगे, सुनना चाहेंगे। अपने कुल का नहीं होगा, कुछ भी समझेंगे नहीं तो चले जाएंगे। तो यह नब्जो देखने की बात है। जैसे डॉक्टर लोग नब्जो देखता है, तुम्हें सिवाय इस मीठे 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 ज्ञान के बाकी कुछ भी बोलना नहीं है। बाबा कहते तुम्हारा तो टॉपिक ही यह है, ज्ञान के सिवाय तुम बोलो ही क्या बोलोगे क्या। अगर ज्ञान के सिवाय कुछ भी तो बोलते हैं तो समझो वो इभिल है, तो उसमें कोई सार नहीं है। हमारा पास ऐसे बहुत बच्चे हैं तो जिन्हें सुनने का बड़ा शौक होता है, बाप समझाते हैं तो इभिल बात तो कभी भी सुननी नहीं चाहिए, कल्याण की बात ही तो सुनो, नहीं तो मुफ्त अपनी सत्यानाशा कर देंगे। तो बाप तो आकर तुम्हें ज्ञान की बातें सुनाते हैं, सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं, कहते हैं और कोई भी बात मत करो, इसमें बहुत टाइम वेस्ट करते हो। तो ये देखते हैं बाबा, हम सारा दिन में वेस्ट बात ज़्यादा करते हैं, नेगेटिव बात ज़्यादा करते हैं, फलाना ऐसा है, वो ऐसा करता है, तो उसे उभिल इविल बात ही तो कहा जाता है। दुनिया की बात अलग है, तुम्हारा तो एक एक सेकंड का टाइम बहुत वैल्यूएबल है। तुम कभी भी ऐसे बात नहीं सुनो, नहीं करो, बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो, बुरा मत देखो। इसमें तो तुम बेहद के बाप को याद करो तो तुम्हारी बहुत कमाई होगी। तो जहाँ तुम बाप का परिचय, तो जहाँ तो बाप का परिचय जा कर के दो। रेडीमेड तो जगह खाली पड़ा हुआ है, तुम जाकर के खड़ी हो जाओ, तुम्हारी सेवा हो जाएंगे। ये रूहानी सर्विस करते रहो। सच्चे सच्चे महावीर तो तुम हो सारा दिन। तो यही बात तो रहे, कोई हो जिसे यह रास्ता बताए, कैसे किसको रास्ता बताए, ये विचार तुम्हें चलना चाहिए, तो तुम्हें भागना चाहिए। बाप कहते हैं तो मोच अल्फ को याद करो तो बे बादशाही मिल जाएगी। कितना सहज है ना। ऐसे ऐसे जा कर के सर्विस करनी चाहिए। तो बच्चों को सर्विस पर बहुत ध्यान देना चाहिए, अपना और दूसरों का कल्याण करना चाहिए। बाप भी तुम बच्चों को समझाने के लिए आए हैं ना, तुम बच्चे भी आए हो पढ़ने और पढ़ाने के लिए। टाइम वेस्ट करने या सिर्फ रोटियां पकाने तो नहीं आए हो। बाबा कहते हैं सारा दिन बुद्धि सर्विस में चलनी चाहिए। तो अच्छा, मीठे मीठे सिखलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, जो बातें अपने काम की नहीं उन्हें सुनने व बोलने में अपना समय वेस्ट नहीं करना है। जितना हो सके पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है। नंबर दो, सदा खुशी और उमंग में रहना है कि हमें पढ़ाने वाला कौन है। अपने आप को पूछो। पुरुषार्थ को कभी छोड़ना नहीं है। मुख से सदा ज्ञान रत्न निकालना चाहिए। वरदान है सतप्रधान स्थिति में स्थित रहकर सदा सुख शांति की अनुभूति करने वाले डबल अहिंसक भव। डबल अहिंसक भव का वरदान बाबा दे रहा है। सदा अपने सतप्रधान संस्कार में स्थित रहो, सुख शांति की अनुभूति करना यह सच्ची तो अहिंसा है। हिंसा अर्थात जिसमें दुख अशांति की प्राप्ति हो। तो चेक करो कि सारा दिन में किसी भी प्रकार की हिंसा तो नहीं करते। यदि कोई शब्द द्वारा किसकी स्थिति को डगमग कर देते हो तो यह भी हिंसा है ना। नंबर दो, यदि अपने सतप्रधान संस्कार को दबाकर दूसरे संस्कारों को प्रैक्टिकल में लाते हो तो यह भी हिंसा है। इसलिए तो महीनता में जाकर महान आत्मा की स्मृति से डबल अहिंसक बनो। स्लोगन है, सत्य के साथ असत्य मिक्स होती होते ही खुशी गायब हो जाती है। बाबा कहते बराबर है ये, जैसे सत्य का साथ असत्य मिक्स होते हैं तो खुशी तुम्हारा गायब हो जाता है। ऐसा नियम प्रमाण हमें चलना है। तो आज का समान है, मैं डबल अहिंसक आत्मा हूँ। अच्छा, Om shanti.